विप्रो के चार्ट पर राय ली जाए। हिमांशु जी, और कितना गिर सकता है 380 का लेवल इस समय विप्रो पर?
देखिए, लॉन्ग टर्म एक बहुत ही मेजर सपोर्ट के आसपास ये स्टॉक फिलहाल काम कर रहा है, जो कि तीन सौ अस्सी रुपए के आसपास की है। और मुझे ऐसा लगता है कि फ्रेश यहाँ पर शायद हो सकता है कि ये जो नंबर्स की जो के बाद जो गिरावट है वो शायद नियर टर्म में अरेस्ट होती हुई नजर आए, और उस लिहाज से यहाँ पर फ्रेश रिस्क रिवॉर्ड जो है वो फ्रेश शॉर्टिंग के लिए भी फेवरेबल नहीं है। तो मेरा ऐसा मानना है कि यहाँ पर ट्रेंड के हिसाब से खरीदारी तो खैर बिल्कुल अभी नहीं बनती, लेकिन फ्रेश शॉर्ट के लिए भी मुझे लगता है कि ये एक सही जगह नहीं है, क्योंकि 370 380 के पास लॉन्ग टर्म चार्ट्स में थोड़ा सा सपोर्ट है और मेरा मानना है कि स्टॉक शायद इन लेवल्स के आसपास थोड़ा सा एक कंसोलिडेशन मोड में एंटर होता हुआ नजर आए।
हम्म तो थोड़ा कंसोलिडेशन मोड में आप जा सकता है। 380 के लेवल पर गिर गया विप्रो और इतनी भारी गिरावट क्यों आ रही है? आ, कई सालों में इतनी बड़ी इंट्राडे गिरावट आपने कम देखी है विप्रो में होते हुए। इनफैक्ट रिसेंटली स्टॉक थोड़ा स्टेबल भी हो गया था, नई मैनेजमेंट चेंज के बाद बाजार थोड़ा पॉजिटिव भी बना था, इसमें बायबैक भी आया था, बट वापस ये काफ़ी तेज़ी से फिसलते हुए दिख रहा है और IT का अंडर परफॉर्मर बन रहा है। आइए कुशल से जानते हैं कि आज इतना शार्प रिएक्शन नतीजों के बाद विप्रो में क्यों दिख रहा है। कुशल बताइए, इतना क्या खराब दिखा बाजार को नतीजों में जो ऐसी गिरावट आ रही है विप्रो में?
देखिए, चार बड़े पॉइंट्स हैं जो मुझे लगे कि यहाँ पर विप्रो की वजह से विप्रो पर हावी होते हुए नजर आ रहे हैं आज के सत्र में। सबसे पहली पॉइंट है जो Q three F Y twenty three की इन्होंने आई ग्रोथ गाइडेंस दी है वो काफ़ी कमज़ोर है। जो स्ट्रीट का अनुमान था एक से तीन परसेंट तक का, उसके मुकाबले इन्होंने point five to two percent. तो अगर आप समझिए कि lower end of the guidance अगर आता है तो ऑलमोस्ट लाइकली है कि Q3 जिस तरह का Q2 में प्रदर्शन रहा है ऑलमोस्ट फ्लैट रहने वाला है। इनफैक्ट यहाँ पर जो दूसरा बड़ा पॉइंट है वहां पर आपको फोकस रखना है, क्योंकि Q2 FY23 यानी जो तिमाही के नतीजे इन्होंने दिए हैं उसमें नेट एडिशन 605 एम्प्लॉइज़ का ही हुआ है। 605 एम्प्लॉइज़ अपने आप में काफ़ी लो फिगर है। इनफैक्ट 9 क्वार्टर लो ये नंबर आता हुआ दिखा है नेट एम्प्लॉय एडिशन का, जबकि इसके पिछले तिमाही में ही अगर आप देखेंगे तो लगभग लगभग 15,446 एम्प्लॉइज़ इन्होंने ऐड किए थे। तो ऐसा एक इंडिकेशन आप मान सकते हैं कि आगे चलकर एटलीस्ट Q3 के लिए इनको डिमांड बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं नजर आ रही है और ये इससे एविडेंट भी है जो इन्होंने Q3 के लिए गाइडेंस दी है। साथ ही अन्य कंपनियों के मुकाबले जो तीसरा बड़ा पॉइंट है उसमें इनका जो कंसल्टिंग कारोबार है वो ज़्यादा एक्सपोजर है। और जैसे हम देख रहे हैं कि कंसल्टिंग कारोबार ओवरऑल आपको याद होगा कि इन्होंने कैपको का एक्विजिशन किया था, काफ़ी बड़ा एक्विजिशन था, तो वो भी एंड टू एंड कंसल्टिंग में डील करती थी, तो इनऑर्गेनिक ग्रोथ के लिहाज से इन्होंने वो एक्विजिशन किया था। बट कहीं ना कहीं जो ब्रोकरेज हाउसेज है वो इस चीज़ की चिंता को जता रहे हैं कि जो कंपनी की ऑर्गेनिक ग्रोथ है वो उतनी ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं आती हुई दिख रही है। तो देखना होगा कि आगे चलकर कंपनी इनऑर्गेनिकली और ऑर्गेनिकली दोनों ही फ्रंट पर किस तरह का प्रदर्शन करती है, क्योंकि कंसल्टिंग कारोबार पर थोड़ा सा धीमापन आगे चलकर आता हुआ दिख रहा है ओवरऑल अगर आप इंडस्ट्री की बात करें। और चौथी बड़ी पॉइंट है जो इनकी कंसोलिडेटेड बेसिस पर मार्जिन्स आई है, तो मार्जिन्स को लेकर भी एक बड़ी चिंता बन रही है और इसी वजह से शायद ब्रोकरेज हाउसेज ने ईपीएस लेवल पर अपने कट्स भी किए हैं। तो 14% के कंसोलिडेटेड मार्जिन इस बार इनके आते हुए दिखे थे, जबकि स्ट्रीट का अनुमान 15.1% का था। तो ये चार बड़े कारण हैं जिस वजह से विप्रो में आज हमें इतना बड़ा फॉल देखने को मिला है।
संभलने के आसार हैं या नहीं?
अब यही देखना होगा कि इसके बाद वाले क्वार्टर में क्या गाइडेंस देती है, बट लार्जली आज के लिए अगर हम देखें तो प्रेशर तो बना रहेगा।
गाइडेंस बाजार को नहीं पसंद आ रही।
करेक्ट।